साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। उम्मीद है एकदम फर्स्ट क्लास होंगे। अगर आपके SSC CGL pre exam में जो cut off आज की वीडियो में मैं दिखाने वाला हूं इतने मार्क्स बनते हैं तो आप लोग मेंस एग्ज़ाम की तैयारी करिएगा दोस्त। मेंस एग्ज़ाम आप लोग प्रिपेयर करिएगा अपना, आपको मेंस एग्ज़ाम में बुलावा भेजा जाएगा। देखिए सत्रह हज़ार सात सौ सत्ताईस पोस्ट आपके लिए निकाली थी, ठीक है ना। एग्ज़ाम डेट नौ से छब्बीस सितंबर के बीच आपका एग्ज़ाम हुआ, ठीक है। Cut off category wise shift wise आपको देखनी है तो आप लोग देख सकते हैं आपकी शिफ्ट के अनुसार। यदि आपने नौ सितंबर की शिफ्ट फर्स्ट में पेपर दिया था तो आपके दस दशमलव चार छः नंबर नॉर्मलाइजेशन में बढ़ने की उम्मीद है। नौ सितंबर की तीसरी शिफ्ट में दिया था तो नौ दशमलव एक नौ नंबर आपके बढ़ने की उम्मीद है, ठीक है दोस्त। अब जिसके माइनस होने हैं उसके बारे में भी यहाँ एक्सप्लेन किया गया है। जो इजी शिफ्ट थी उसके माइनस होने हैं, तो मैं इसे स्क्रॉल करते हुए थोड़ा सा जल्दी बढ़ा के लेके चलता हूँ ताकि आप लोग बहुत जल्दी पकड़ लें कि किस शिफ्ट में कितने नंबर आप लोगों के बढ़ेंगे। ध्यान से देखना, तेईस तारीख तेईस सितंबर की फर्स्ट शिफ्ट जिसमें माइनस होने की संभावना है लगभग डेढ़ नंबर के आसपास, किसी में ग्यारह किसी में छः, इसी प्रकार से किसी में बढ़ेगा तो किसी में नंबर घटेगा। अगर मैं बात करता हूँ शिफ्ट वाइज cut off, और वो भी केवल जनरल कैंडिडेट के लिए, केवल general candidate, you are unreserved candidate. अगर आपने नौ सितंबर की फर्स्ट शिफ्ट में पेपर दिया था और आपके नंबर बैठ रहे हैं एक सौ बत्तीस पॉइंट पाँच चार, तो बिल्कुल आप लोग मेंस की तैयारी करें दोस्त। इसी प्रकार शिफ्ट दर शिफ्ट देख लो, you are candidate, फटाफट से आप लोग वीडियो रोक लीजिएगा, जिस शिफ्ट में आपका हो और जिस कैटेगरी से आप हो वहीं अपना चेक कर लीजिएगा, भाई ये मेरा है, मेरी कैटेगरी, मेरा शिफ्ट यही है और मेरा स्कोर इतना है, और इसमें आप लोग आते हैं तो मेंस एग्जाम की तैयारी करें दोस्त अपना, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ ओबीसी कैंडिडेट की, ओबीसी कैंडिडेट अगर आप हैं और आपने नौ सितंबर की फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम दिया और आपके एक सौ उनतीस दशमलव पाँच चार अंक बैठते हैं तो आप लोग मेंस एग्जाम की तैयारी करें। कुछ नॉर्मलाइजेशन में आपके बढ़ेंगे, ये लगभग एक सौ उनतीस से एक सौ चालीस, एक सौ सैंतीस के करीब में आपके हो जाएंगे, ठीक है ना। आप लोग चेक करते रहिए अपनी शिफ्ट के अनुसार। ओबीसी कैंडिडेट, ओबीसी वाले ध्यान दें भाई, ओबीसी और शिफ्ट है ना, अपनी शिफ्ट देखें। अब बात आती है ईडब्ल्यूएस की कि ईडब्ल्यूएस का cut off कितना जा सकता है। नौ सितंबर की आपने फर्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम दिया और आपके एक सौ छब्बीस पॉइंट पाँच चार नंबर बैठते हैं तो आप लोग निश्चित तौर पर तैयारी करिए, मेंस एग्ज़ाम में बुलावा आने वाला है आपका, ठीक है ना। और अपना शिफ्ट दर शिफ्ट देख लो, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट देख लो भाई, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट बार बार चिल्ला रहा हूँ मैं, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट ध्यान दें, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट E W S candidate छब्बीस तारीख की थर्ड शिफ्ट में अगर आपने एग्ज़ाम दिया है छब्बीस की थर्ड में और आपके एक सौ इकतीस पॉइंट तीन तीन अंक हैं, ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट है, तो बिल्कुल बुलावा आने वाला है आपका। शिफ्ट के हिसाब से अलग Cut off. अब बात करें S C category, S C category shift wise cut off, आपने नौ सितंबर की फर्स्ट शिफ्ट में आपने पेपर दिया है और आपके एससी कैटेगरी से एक सौ छह अंक बैठते हैं, एक सौ छः पॉइंट पाँच चार, तो आपको बुलावा मेंस के लिए आने वाला है। इसी प्रकार अपना शिफ्ट के अनुसार देख लो भाई। एक बार प्लीज़ वीडियो को शेयर भी कर देना दोस्त, अपने अपने दोस्तों के पास में। बात करें हम एससी कैटेगरी की कि एससी कैटेगरी की Cut off कितना जाने वाला है शिफ्ट के हिसाब से मैं बात करता हूं, तो नौ सितंबर की फर्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम दिया, छियानवे दशमलव पाँच चार अंक बैठते हैं, तो आपको मेंस एग्ज़ाम के लिए बुलाया जा सकता है दोस्त। इसी प्रकार अपना शिफ्ट दर शिफ्ट आप लोग देख लीजिए। फिर आप लोग को एक कॉमन Cut off बताऊंगा, विद नॉर्मलाइजेशन आपका स्कोर इतना होना चाहिए, ठीक है ना। शिफ्ट के हिसाब से तो आप लोगों को मैंने बता दिया। अब यहाँ पे देख लो आप लोग कैटेगरी वाइज Cut off क्या रहने वाली है। अगर you are candidate की बात करूँ, एक सौ तैंतालीस में आपके प्लस पाँच माइनस पाँच भी हैं तो आपके हंड्रेड परसेंट चांस है पूरे पूरे आने के। ओबीसी एक सौ चालीस में प्लस पाँच और माइनस पाँच अगर आपके हैं तो चांस है पूरे। वहीं अगर मैं बात करता हूँ एक सौ अड़तीस ई डब्ल्यू एस की प्लस पाँच माइनस पाँच, इसमें आपका चांस पूरे पूरे हैं। वहीं अगर मैं बात करता हूँ एससी कैंडिडेट की, एससी कैंडिडेट ई डब्ल्यू एस ये गलत डाटा है। एससी कैंडिडेट एक सौ छत्तीस में आप प्लस पाँच माइनस पाँच कर लीजिएगा। एसटी कैंडिडेट लगभग एक सौ सोलह में प्लस पाँच माइनस पाँच आप लोग कर लीजिएगा। अगर आपके इतने अंक हैं तो आपको मेंस एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा दोस्त। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। Thank you, bye bye, जय हिंद।